Hello friends, welcome back to my YouTube channel Mk Tricker. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि आपका आप Facebook account जो डिसेबल हो जाता है एंड यहाँ पे आपका जो भी Facebook account होता है youraccounthasbeendisabled वाली प्रॉब्लम शो करता है। एंड यहाँ पे चेक कर सकते हो, ये डोडिया शाह के नेम से Facebook account है, जिस भी फ्रेंड का अकाउंट है उसको अनलॉक करने वाले। एंड यहाँ पे इस बाइक की मैंने जीमेल वगैरह पासवर्ड वगैरह सब कुछ ले लिया है। एंड इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना, क्योंकि मैंने इस वीडियो को, जैसे कि मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बारह तारीख बारह दिसंबर को इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मुझे नहीं पता कब तक मुझे इस Facebook account को अनलॉक करने का मैसेज मिलेगा। अपने वीडियो को जो भी मैं स्टेप करूँगा आपके सामने करूँगा और वीडियो रिकॉर्ड करता जाऊँगा। अपने वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है, क्योंकि काफ़ी सारे ये जो ट्रिक है जो वर्क कर रही है, काफ़ी सारे फ्रेंड्स हैं तो उनके अकाउंट अनलॉक भी हो चुके हैं इस तरह से। जैसे मैं बताऊंगा अपनी वो अच्छे से समझना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये Facebook account है जो कि मैंने ब्राउज़र में लॉगिन कर लिया है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो जो जिस भी भाई की disabled account है उसकी जीमेल मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया जो disabled facebook account में ऐड है। एंड यहाँ पे जिस ये व्हाट्सअप पे आया था ये ये भाई यहाँ पे इसकी चैट भी चेक कर सकते हो। यहाँ पे मैंने यहाँ पे इन्होंने मेल पासवर्ड सब कुछ सेंड कर दिया है। यहाँ पे मैंने इनकी जीमेल भी लॉगिन कर लिया है। एंड यहाँ पे अब आपने करना क्या है, अब आपने अच्छे से समझना है, ठीक है। जो भी प्रोसेस रहेगा आपके सामने रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपने सबसे पहले अपना एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं अपने Facebook ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ और disabled account को कर लेता हूँ ओपन, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ही ब्राउज़र ओपन कर लोगे तो आप जिस जो भी प्रोसेस करोगे क्रोम ब्राउज़र से करना है। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी ये क्रोम ब्राउज़र में ये अकाउंट जो है लॉगिन कर लिया। यहाँ पे देख सकते हो ये गो टू हेल्प सेंटर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। एंड यहाँ पे गो टू हेल्प सेंटर के ऑप्शन पर आपको चेक भी करा देता हूँ यहाँ पे क्या देखने को आपको शो होता है। एंड यहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन मिलेगा। आपने इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको फॉर्म फिल करने का ऑप्शन मिल जाएगा, प्लीज़ वेरीफाई your information. इस तरह से फर्स्ट बॉक्स में आपने फर्स्ट अपने disabled Facebook account का फर्स्ट नेम डालना होता है। एंड सुरनेम जो लास्ट वाला बॉक्स है एंड यहाँ पे आपने लास्ट नेम डालना होता है। एंड जो भी डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पे आपने Facebook account में जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो सिलेक्ट करनी होती है। तो यहाँ पे सिंपली जो भी सब कुछ डिटेल्स में फिल कर लेता हूँ। एक बार जो गो टू हेल्प सेंटर का ऑप्शन देखने को मिला है। एंड यहाँ पे आपको सब कुछ क्लियर करूँगा, आपने कंप्लीट वॉच करना है वीडियो को, ठीक है। तो भाई मैंने जो भी disabled account है उसका फर्स्ट नेम एंड यहाँ पे सेकंड नेम एंड यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लिया। एंड यहाँ पे चूज फाइल के ऑप्शन में आईडी कार्ड सेलेक्ट कर लिया। एंड यहाँ पे सबसे लास्ट में एडिशनल इन्फो की ऑप्शन में जो बॉक्स है लास्ट वाला उसमें मैंने अपील दर्ज कर दिया। दर्ज करने के बाद यहाँ पे जैसे मैं सेंड के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो आपके सामने ये के देखने को ऑप्शन मिलता है, we can't review the decision to disable your account. यहाँ पे ये लिंक पता नहीं कब से, जब से कोविड स्टार्ट हुआ तब से ये लिंक एक्सपायर कर दी गई है, ये लिंक्स वर्क नहीं करती है। एंड अब आपने यहाँ पे समझना है कि आपका Facebook जो disabled है हो चुका है वो कैसे ओपन होगा। तो यहाँ पे जस्ट आपने बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपने जस्ट यहाँ पे सबसे पहले अपने ब्राउजर में, जिस भी ब्राउजर में आप प्रोसेस कर रहे हो उस ब्राउजर में आपने एक न्यू टैब बनाना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले यहाँ पे एक न्यू टैब बना लूँगा। एंड यहाँ पे आपको ये ये मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। यहाँ पे फर्स्ट लिंक मिलेगी आपको, ये एक सेकंड लिंक मिलेगी, दो लिंक्स मिलेंगी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में। एंड उसके नीचे एक दो अपील सेंड करूँगा, आपने उनको अच्छे से कॉपी कर लेना है। जैसे मैं फर्स्ट लिंक को कॉपी कर रहा हूँ उसी तरह से आपने फर्स्ट लिंक को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपने अपने ब्राउजर में आ जाना है। तो जैसे ही यहाँ पे मैं न्यू टैब एक न्यू टैब बना लेता हूँ प्लस के आइकन के ऑप्शन पर क्लिक करके, और सर्च बार में जो लिंक मैंने कॉपी करके लेके आऊँ वो लिंक यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूंगा सर्च बार में। सर्च बार में पेस्ट करने के बाद यहाँ पर सर्च कर दूंगा। सर्च करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो accessing and downloading your info your Facebook information. आप इसे सर्च भी कर सकते हो टाइप करके, या ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप कॉपी करके इसको पेस्ट कर देना। तो यहाँ पे सबसे पहले आपने क्या करना है, आपको सबसे फर्स्ट में सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा डाटा एक्सेस। आपने डाटा एक्सेस के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ये जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है, ठीक है। इस पर आपने पॉइंट पर इसको टिक कर देना। टिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से नीचे और भी ऑप्शन शो हो जाएंगे। एंड यहाँ पे आपने कौन से वाले ऑप्शन को टिक करना है, फिर से I have a Facebook account but I can't find the information I am looking for, ये वाला ऑप्शन को आपने टिक कर देना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर टिक कर दोगे तो यहाँ पे हाईलाइट भी कर देता हूँ। जैसे ही टिक कर दोगे तो आपके सामने काफ़ी ज़्यादा और भी इंफॉर्मेशन नीचे स्क्रॉल करोगे तो देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट में आपको देखने को मिल रहा है फुल नेम, ठीक है। एंड यहाँ पे country of residence second option में मिल रहा है। एंड यहाँ पे ईमेल एड्रेस का ऑप्शन ऑप्शन मतलब बॉक्स देखने को मिल रहा है। एंड यहाँ पे एक और बॉक्स आपको देखने को मिल रहा है। तो आपने सबसे पहले आपका जो भी फेस disabled अकाउंट है आपका, आपको यहाँ पर फुल नेम टाइप करना है फर्स्ट वाले बॉक्स में। एंड यहाँ पे आपने कंट्री सिलेक्ट करनी है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले इस बॉक्स को मतलब इस फॉर्म को फिल कर देता हूँ। तो जैसे मैं बताऊँगा आपने सेम फिल करना है, ठीक है। तो भाई यहाँ पे मैंने फुल नेम में यहाँ पे अब disabled अकाउंट का फुल नेम टाइप कर दिया। टाइप करने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट कंट्री के ऑप्शन पर क्लिक करके आप जिस भी कंट्री से हो, नेपाल से हो, पाकिस्तान, इंडिया, जिस भी कंट्री से हो, आपने अपनी कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे मैंने इंडिया सेलेक्ट कर लिया। एंड यहाँ पे जो आपका facebook account disabled हो चुका है वो आपने ईमेल पुट कर देनी है। एंड लास्ट वाले बॉक्स में भी वही वाली ईमेल पुट कर देनी है अपनी disabled facebook account में जो ऐड थी। एंड यहाँ पे I agree के ऑप्शन पर टिक करके यहाँ पे सेंड के बटन पर क्लिक कर देना। जैसे ही सेंड के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे कैप्चा मिलेगा, आपने इस कैप्चे को फिल करना है। जो भी स्मॉल एंड कैपिटल लेटर्स हो आपने उसी तरह से यहाँ पे इस कैप्चे को टाइप कर देना है। तो यहाँ पे सिंपली मैं इस कैप्चे को टाइप कर देता हूँ। टाइप करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो Q double H A D Q. तो यहाँ पे इस तरह से टाइप करने के बाद सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से आपको आपका फिल फॉर्म सबमिट हो जाएगा, हेल्प सेंटर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जैसे ही आपका ये फॉर्म सबमिट हो जाएगा तो आपने आ जाना है, जो मैं लिंक दोनों प्रोवाइड करूँगा वीडियो को डिस्क्रिप्शन में, आप सेकंड वाली लिंक को भी इसी तरह से कॉपी कर लेना। कॉपी करने के बाद आप फिर से अगेन अपने ब्राउजर में आना है, फिर से अगेन आपने एक न्यू टैब बनाना है। न्यू टैब बनाकर इस लिंक को भी सर्च कर देना है, ठीक है। जैसे सर्च करोगे तो आपके सामने ओपन हो जाएगा कंफर्म your identity, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, आपने चूज फाइल के ऑप्शन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका जो भी आइडेंटिटी कार्ड होगा, मतलब जो आपका Facebook account disabled हो चुका है उसका नेम और डेट ऑफ बर्थ सेम है, वो आपने सेलेक्ट करके यहाँ पर सेंड के बटन पर क्लिक कर देना। जैसे आपके दोनों सेंड हो जाएंगे तो आपने जस्ट अपने ई एक बार रिफ्रेश कर देना। रिफ्रेश करने के बाद आपने अपने जीमेल को ओपन करना। जस्ट यहाँ पे आपको एक मेल रिसीव होगी। तो यहाँ पे मैं disabled account को लॉग आउट कर देता हूँ। लॉग आउट करके जस्ट आपने अपने जीमेल को ओपन करना है जो आपके disabled account में ऐड है। तो यहाँ पे मैं उस भाई की जीमेल को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको जस्ट यहाँ पे एक मेल रिसीव होगी, accessing and downloading your information. तो इस तरह से आपको यहाँ पर देख सकते हो मेल, मुझे मेल रिसीव हो चुकी है। तो इस तरह से आपको एक मेल रिसीव देखने को मिल जाएगी। एंड यहाँ पे आपने क्या करना है, रिप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबसे पहले आपने जो भी प्रोसेस रहेगा अच्छे से समझना है। तो यहाँ पे आपने रिप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है जो मेल रिसीव हो, ठीक है। आपने जैसे ही रिप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करना है तो सबसे फर्स्ट आपने टू के ऑप्शन में से जो facebook लिखा हुआ आएगा ना, तो आपने उसको रिमूव कर देना। तो जैसे मैं रिमूव कर देता हूँ। अब आपने टू के ऑप्शन में क्या टाइप करना है वो यहाँ पे आपको सिंपली बताऊँगा। तो यहाँ पे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मैं आपको सब कुछ तो यहाँ पे देख सकते हो। ईमेल ये सबसे पहले आपने disabled at the support dot Facebook dot com इसको कॉपी करना है। ये वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपने ये कॉपी करके टू के ऑप्शन में पेस्ट कर देना है। जैसे ही यहाँ पे पेस्ट कर दोगे ऐड रेसिपिएंट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपने इस पर क्लिक कर देना। ऐसे जैसे ही क्लिक कर दोगे तो आपको सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पर कॉम्पेज ईमेल के ऑप्शन पर आपको disabled facebook ये जो आप, आप disabled at the support dot Facebook dot com के नीचे आपको इसकी एक अपील मिल जाएगी। आपने उसी अपील को कॉपी करना है, जैसे मैं कॉपी कर रहा हूँ उसी तरह से आपने जो मेल डाली है उसी के नीचे आपने कॉम्पेज ईमेल के ऑप्शन में इसको पेस्ट कर देना। पेस्ट करने के बाद अब आपने यहाँ पे अटैच के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अटैच फाइल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपने अटैच फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। अटैच फाइल के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपकी फाइल मतलब गैलरी, मोबाइल की गैलरी ओपन हो जाएगी। आपने अपने आइडेंटिटी कार्ड को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट जैसे मैंने सिलेक्ट किया उसी तरह से सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सेंड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपने इस सेंड के ऑप्शन पर क्लिक कर दोगे, जैसे सेंड हो जाएगा तो आपका मतलब जीमेल से आप कट हो जाओगे। आपको फिर से अगेन चेक करा देता हूँ ये हमारा मेल सेंड हो चुका है कि नहीं। आपको सिंपली वेट कर रहा हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं सेंड के ऑप्शन में जाके आपको चेक भी करा देता हूँ ये हमारा disabled वाला मेल Facebook टीम को अपील मतलब दर्ज हो चुकी है। तो यहाँ पे अब आपने सेकंड मेल करना है। तो यहाँ पे सेकंड मेल क्या करना है, आपने कंपोज ईमेल के ऑप्शन पे क्लिक करना है जो आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से अगेन आपने टू के ऑप्शन में क्या डालना है तो आपको फिर से अब आपको समझा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो टू के ऑप्शन में अब आपने क्या करना है, तो जो कि मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर चुका हूँ, आप वही कॉपी करना है। तो यहाँ पर सिंपली मैं suspend at the support dot Facebook dot com ये इस तरह से आपको सेकंड मेल मिलेगी। आपने इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपने यहाँ पर टू के ऑप्शन में पेस्ट कर देना। इसको पेस्ट करने के बाद यहाँ पर ऐड रेसिपिएंट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना। जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपने सब्जेक्ट में क्या टाइप करना है, यहाँ पे आपने टाइप करना है your account has been disabled, इस तरह से आपने ये टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे कॉम्पेज ईमेल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सेकंड अपील भी मैं यहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा। यहाँ पे आपने सेकंड अपील को भी कॉपी कर लेना है डिस्क्रिप्शन से। जैसे ही आप इसको कॉपी कर लोगे तो आप अपने जीमेल में चले जाओगे। यहाँ पे आपने जीमेल में आकर इस सेकंड अपील को भी पेस्ट कर देना है। एंड यहाँ पे आपने अटैच के ऑप्शन पे क्लिक करके अटैच फाइल के ऑप्शन में चले जाना है। तो यहाँ पे मैं अटैच फाइल का ऑप्शन ओपन कर लेता हूँ। ओपन करके यहाँ पे जो भी आइडेंटिटी कार्ड है हमारा नेशनल आइडेंटिटी कार्ड, उसको सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं नेशनल आइडेंटिटी कार्ड सेलेक्ट कर लिया। क्लिक सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सिंपली सेंड के बटन पे क्लिक कर देते हैं। अगेन जैसे सेंड हो जाएगा तो हम फिर से अगेन जीमेल में से कट हो जाएंगे, ठीक है। जैसे कट हो जाएगा तो आपको दोनों अपील यहाँ पे चेक कर सकते हो। दोनों मेरी अपील दर्ज हो चुकी है, facebook को मतलब सेंड हो चुकी है। तो यहाँ पे सेंड के बॉक्स में मैंने आपको जाकर दिखा भी दिया, यहाँ पे सस्पेंड वाला भी और एंड यहाँ पे डिसेबल्ड वाला भी हमारे दोनों अपील हो चुकी हैं। तो यहाँ पे वेट कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स मैं आ चुका हूँ बैक एंड यहाँ पे मुझे काफ़ी दिन हो चुके हैं। तो यहाँ पे जस्ट मैंने 12 दिसंबर को यहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड की थी एंड आज कितनी डेट हो गई, 18 दिसंबर डेट हो चुकी है एंड यहाँ पे चार बज के एक मिनट हो रहा है जो कि मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। एंड यहाँ पे हमें रिप्लाई मिल चुका है और रिप्लाई कैसे हमारा अकाउंट अनलॉक हुआ है तो यहाँ पे ईमेल भी चेक कर सकते हो, वही वाली ईमेल है। एंड यहाँ पे आपको रिप्लाई भी शो करा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी ये मैसेज जो Facebook टीम की तरफ से अनलॉक हो, होने का मैं आया था तो मैंने सीन कर लिया है, आपको यहाँ पे चेक भी करा देता हूँ। यहाँ पे हाई डोडिया के नेम से, मतलब डोडिया शाह के नेम से हमारा Facebook अकाउंट था जो कि डिसेबल्ड हो चुका था। तो यहाँ पे मेल में देख सकते हो, thanks for confirming your identity we unlocked your account. यहाँ पे ये मेल हमें मिल चुका है। एंड यहाँ पे ये मेल को किस तरह से मैंने किस तरह से मेरी दो बार अपील रिजेक्ट हुई थी। एंड यहाँ पे आप चेक भी कर सकते हो, 12 दिसंबर को मैंने यहाँ पे अपील की थी, यहाँ पे डेट भी देख सकते हो। मैंने यहाँ पे मतलब रिप्लाई में 12 दिसंबर को जो मैं, मैं टाटा अक्षय सिंह का रिप्लाई मिला था, उसके अप्लाई रिप्लाई में मैंने जो आइडेंटिटी कार्ड एंड अपील डाली थी, उसके बाद 18 दिसंबर को हमें अकाउंट को अनलॉक करने का रिप्लाई मिल चुका है। एंड यहाँ पे मैं आपको अकाउंट को भी लॉगिन करके चेक करा देता हूँ। जस्ट यहाँ पे एफ बी लाइट ओपन कर लेते हैं एंड यहाँ पे मैं जो वही वाली ईमेल डाल देता हूँ। तो एक मिनट यहाँ पर वेट कर ले वेट कर लेते हैं। यहाँ पे चेक कर सकते हो वही वाली जीमेल है जो कि यहाँ पे डिसेबल्ड अकाउंट में ऐड थी उस भाई की। तो यहाँ पे मैं उस भाई का पासवर्ड भी पुट कर लेता हूँ। पुट करके यहाँ पे सिंपली लॉगिन के बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो भाई हमारा अकाउंट जो है डिसेबल्ड हो, हो चुका था, वो यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो भाई आप सबके सामने लाइव मैंने ये अकाउंट ओपन किया है, आपने अब आपको बिलीव हो गया होगा भाई, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। जैसे मैंने स्टेप बताया, आपने वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। तो अगर समझ नहीं आए तो आप वीडियो को बैक करके भी देख सकते हो। तो यहाँ पे सिंपली मैं ओके के बटन पे क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे चेक कर लेते हैं हमारा Facebook अकाउंट सेम है कि नहीं, आपको शो भी करा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो डोडिया शाह के नेम से हमारा वही वाला अकाउंट, ईमेल भी चेक करा देता हूँ, वही वाली ईमेल हमारी Facebook अकाउंट पे ऐड है कि नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हो भाई, यहाँ पे ईमेल भी चेक कर सकते हो भाई, Shah Didodia and Gmail dot com वही वाली ईमेल ऐड है। तो यहाँ पे आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, लाइक नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लो भाई, ऐसे ही आपको हेल्पफुल ट्रिक्स मिलती रहेंगी हमारे चैनल पर। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, चलो बाय फ्रेंड्स।